यहां मैंने एक ग्रेटेड ओरेंज केरेट ली है रेट के कंपेर में इसमें फाइबर जादा होता है और यह वेट लोस के लिए अच्छी होती है इसमें विटामिन A, E, and K होता है और यह हमारे स्कीन के लिए अच्छी है अब हम इसमें आदा कप ओर्ट डालेंगे और इसको डाइजिस्ट होने में टाइम लगता है और यह हमें जल्दी भूक नहीं लगने देता है यहां मैंने हाफ कप चोकोनट रूप में पानी आइड करके लिए है यह हमारे वेट लोस में भी हैल्प करेगा और हमारा डाइजिशन इंप्रूव करता है और कॉनस्टिपे डालेंगे for flavoring अब हम इसमें 4 dates डालेंगे मीठे flavor के लिए और protein और iron में भी रीच होता है एक टेबल स्पून सब्जा यानि की बैसिल seeds डालेंगे यह हमारे wet loss में help करेगा और constipation और bloating को भी हटाएगा अब इन सबको अच्छे से mix करेंगे टॉपिंग्स में black resins और flaxseeds और बादाम डालेंगे black resins हमारा blood purifier करता है और खुन को बढ़ाता है अलसी के बीज में omega 3 fats होते हैं और इसे कच्छा ना डाले वो गरम पढ़ता है इसे roast करके ही डाले यह खाने में भी अच्छा लगेगा और बादाम में भरपूर मात्रा में protein और vitamin C होता है जो हमारे wet loss करने में मदद करता है इसलिए हमें हमारे daily diet में बादाम तो लेने ही चाहिए अब इस बावल को हम freeze में रख देंगे पूरी रात के लिए friends में कुछ और भी oats की recipe लेके आऊंगी इसलिए हमारे चैनल को subscribe करने ना भूले अब देखिए morning में हमारे oats ready है डायरेक खाने के लिए अगर आप चाहे तो इसमें उपर से apple और banana भी cut करके डाल सकते है और यह कितना अच्छा लगता है कि tasty food के साथ wet loss भी होती है इस oats को breakfast के साथ replace करके अपना वजन कम करें और आपके results कमेंट करें और family and friends के साथ यह हमारा वीडियो शेर करें thanks for watching this video friends